नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Guruji Helpdesk पर। तो दोस्तों, कल हमने सताईस लेक्चर कंप्लीट कर लिए हैं NCERT GENERAL SCIENCE की जो हमारी सीरीज चल रही थी। तो आज का हमारा ये लेक्चर रहेगा। उससे पहले स्टार्ट करने से पहले जो है आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो आपको आपके अपने इस चैनल पर लेटेस्ट जॉब इन्फॉर्मेशन, रिजल्ट से रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन और नई नई जॉब से related information, general science, political science, current affairs से रिलेटेड जो लेक्चर हैं वो प्रोवाइड करवाए जाते हैं। और हरियाणा जीके की जो सीरीज़ है सी स्पेशल फॉर सीईटी, लगभग 1500 क्वेश्चन जो है उसकी सीरीज़ हमने अपलोड कर रखी है, आप देख सकते हैं। और डिस्ट्रिक्ट वाइज जीके जो है हरियाणा की वो भी इस चैनल पर अपलोड की गई है। प्लेलिस्ट के अंदर आप जाकर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। चलिए आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नाभिकीय रिएक्टर यानी कि न्यूक्लियर रिएक्टर में स्वपोषित यानी कि श्रृंखला अभिक्रिया सेल्फ सस्टेन्ड चेन रिएक्शन संभव है क्योंकि प्रत्येक विखंडन अभिक्रिया में अपेक्षाकृत न्यूट्रॉन निर्मुक्त होते हैं, यह आपका राइट होगा। और द्रुत न्यूट्रॉन ग्रेफाइट द्वारा धीमे किए जाते हैं, ये दोनों आपके राइट ऑप्शन होंगे। नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें आपका जो राइट ऑप्शन होगा वही सिर्फ मैं आपको करवाने वाला हूं। इसमें राइट ऑप्शन होगा इंदिरा गांधी अनुसंधान केंद्र द्रुत रिएक्टर प्रौद्योगिकी यानी कि फास्ट रिएक्टर टेक्नोलॉजी प्रयोग में लाया जाता है। और सेकंड होगा भारतीय रेयर अर्थ्स लिमिटेड भारत के नाभिकीय कार्यक्रम में अन्य दुर्लभ मृदा पदार्थों रेयर अर्थ मेटल्स के अतिरिक्त जिरकोन के उत्पादन में कार्यरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, भारत का प्रथम परमाणु संयंत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? तो तारापुर महाराष्ट्र का जो है परमाणु संयंत्र वो भारत का प्रथम परमाणु संयंत्र है दोस्तों। नेक्स्ट है कौन सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित कौन सा नहीं है? भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर जो कर्नाटक दिया गया है ये आपका रॉन्ग आंसर है, ये सही सुमेलित नहीं है। बाकी थुम्बा जो है वो केरल के अंदर है, श्री हरिकोटा जो है वो आंध्र प्रदेश के अंदर है और पोखरण जो है वो राजस्थान के अंदर स्थित है दोस्तों। नेक्स्ट है भारत का बीसवां परमाणु बिजली घर कौन सा है? तो भारत का बीसवां परमाणु बिजली घर जो है वो केगा यानी कि कर्नाटक के अंदर है दोस्तों। तमिलनाडु के कुडनकुलम में रूस परमाणु भट्टियों की कितनी इकाइयां लगाने हेतु राजी हुआ है, समझौता किया है रूस के साथ? तो ऑप्शन डी होगा छह इकाइयों का लगाने के लिए रूस ने हामी भरी है। भारत का निम्नलिखित में से कौन सा परमाणु संयंत्र फोर्थ भूकंपीय पेटी में अवस्थित है? तो ऑप्शन सी होगा नरोरा। कौन सा? नरोरा।
निम्नांकित में से कौन सही नहीं है? तो आपका राइट ऑप्शन होगा किसी परमाणु के नाभिक का टूटना संलयन कहलाता है। तो ये ऑप्शन जो है वो सही नहीं है। क्यों सही नहीं है वो भी आपको बता देते हैं। किसी परमाणु के नाभिक का टूटना जो होता है वो विखंडन कहलाता है दोस्तों। क्या कहलाता है? विखंडन। और दो या दो से अधिक परमाणुओं का आपस में जुड़ना कहलाता है संलयन। क्या कहलाता है? संलयन कहलाता है। और किसी भी परमाणु का आप जो परमाणु का जो नाभिक होता है उसका टूटना कहलाता है विखंडन। चलिए नेक्स्ट है, जुलाई 2016 तक परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह एनएसजी में सदस्य देशों की संख्या है कितनी है? 48। नेक्स्ट है, परमाणु ऊर्जा में भारतीय कार्यक्रम के जनक हैं, तो आपका ऑप्शन ए होगा एच जे भाभा, होमी जहांगीर भाभा। परमाणु रिएक्टर क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु रिएक्टर क्या है? तो आणविक भट्टी है दोस्तों। परमाणु रिएक्टर क्या है? आणविक भट्टी। भारत के प्रथम परमाणु रिएक्टर का नाम है, भारत के प्रथम परमाणु रिएक्टर का क्या नाम है? अप्सरा। क्या है? अप्सरा। नेक्स्ट है, नाभिकीय संलयन रिएक्टरों के विषय विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, केवल टू और थ्री सही है, यानी कि साधारणतया उनकी टोकमाक डिजाइन होती है और वे बहुत अधिक तापक्रम पर कार्य करते हैं। ये दोनों ऑप्शन जो होंगे वो आपका राइट होंगे। नेक्स्ट है, सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है, तो ये आपको पीछे भी जो है मैं करवा चुका हूँ। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? हल्के नाभिकों का संलयन। क्या है? हल्के नाभिकों का संलयन। संलयन क्रिया ऊर्जा संभाव्य है हल्के तत्वों में। किसमें? हल्के तत्वों में। नेक्स्ट है, रिएक्टर में ग्रेफाइट एवं भारी जल मंदक के रूप में प्रयुक्त अवशेष मात्रा रहती है। क्या क्या रहती है? न्यूट्रॉनों की गति को कम करके तापीय ऊर्जा तक लाना। नाभिक का विखंडन ऊर्जा उत्पन्न करता है क्या? परमाणु बम के अंदर। नाभिक का विखंडन ऊर्जा उत्पन्न करता है किसमें? परमाणु बम के अंदर। गॉड पार्टिकल है, क्या है? हिग्स बोसोन। गॉड पार्टिकल है हिग्स बोसोन। हिग्स बोसोन कण का सामान्य नाम है क्या है? ईश्वरीय कण यानी कि गॉड पार्टिकल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा आज का। तो नेक्स्ट पार्ट भी आ गया है एम आई एस सी, यानी कि नेक्स्ट है निकट अतीत में हिग्स बोसोन कण के अस्तित्व के संसूचन के लिए किए गए प्रयत्न लगातार समाचारों में रहे हैं। इस कण की खोज का क्या महत्व है? तो ये आपको बताना होगा क्या महत्व है। यह हमें समझ यह समझने में मदद करेगा कि मूल कणों की संहति क्यों होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ऑप्शन ए जो होगा वो आपका राइट होगा, केवल वन और टू, यानी कि भारत के पास प्रकाशित नाभिकीय सिद्धांत है और यह सिद्धांत प्रथम प्रयोग नहीं नीति की वकालत करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कथन फर्स्ट और कथन टू, कथन सेकंड जो है वो दिए गए हैं यहाँ पर, तो कौन सा राइट होगा ये आपको बताना होगा। तो आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, यानी कि दोनों ही कथन अलग अलग सत्य हैं, किंतु कथन टू कथन फर्स्ट का सही स्पष्टीकरण नहीं है। तो इसमें पूछा गया है कथन फर्स्ट में कि भारी जल नाभिकीय रिएक्टर में विमंदक के रूप में प्रयुक्त होता है, और कथन टू में दिया गया है नाभि सॉरी तापीय न्यूट्रॉन एक रिएक्टर में विखंडन प्रतिक्रिया के लिए प्रयुक्त होता है। जो तो दोस्तों दोनों ही जो कथन होते कथन है ना, कथन फर्स्ट और कथन सेकंड, वो दोनों ही अपनी अपनी जगह अलग अलग जो है वो सत्य है, राइट है। नेक्स्ट है निम्नलिखित प्रकरणों में से किस एक के साथ पद सी एम वाई के संबंधित है? तो ऑफसेट मुद्रण के साथ सी एम वाई के संबंधित है। सामान्यतः प्रयोग में लाई जाने वाली प्रदीप्ति प्रतिदीप्ति ट्यूबलाइट पर निम्नलिखित में से कौन सा अंकित होता है? तो पैंसठ सौ के जो है वो अंकित होता है, पैंसठ सौ केल्विन। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तो आपका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी केवल फर्स्ट, यानी कि विस्तृत रूप से प्रयुक्त संगीतिक स्वरग्राम जिसे द्विटोनी स्वरग्राम कहते हैं, सात आवृत्तियों वाला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपयोग में आ चुके प्रतिदीप्त विद्युत लैंप के अविचारपूर्ण निस्तारण से वातावरण में पारे का प्रदूषण होता है। इन लैंप को बनाने में पारा का प्रयोग किया जाता है। तो इसका आपका राइट ऑप्शन होगा, जब लैंप को स्विच ऑन किया जाता है तो लैंप के अंदर के पारे के कारण पराबैंगनी किरणों का उत्सर्जन होता है। यह आपका राइट ऑप्शन होगा। सीएफएल और एलईडी लैंप में क्या अंतर होता है? तो सीएफएल और एलईडी लैंप में अंतर होता है, फर्स्ट जो होगा वो होगा प्रकाश उत्पन्न करने के लिए सीएफएल पारा वाष्प और संदीपक का प्रयोग करता है, जबकि एलईडी लैंप अर्धचालक पदार्थों का प्रयोग करता है।
और सेकंड जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा एलईडी लैंप की तुलना में सीएफएल कम ऊर्जा सक्षम है। एलईडी लैंप की तुलना में सीएफएल कम ऊर्जा सक्षम है। चलिए नेक्स्ट है, स्वचालित कलाई घड़ियों में ऊर्जा मिलती है द्रव क्रिस्टल से। स्वचालित कलाई घड़ियों में ऊर्जा मिलती है द्रव क्रिस्टल से, सॉरी हमारे हाथ के विभिन्न संचालन से मिलती है। किसे मिलती है? हमारे हाथ के विभिन्न संचालन से। लेजर एक युक्ति है जिसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है, क्या उत्पन्न किया जाता है? उद्दीप्त विकिरण, उद्दी उद्दीप्त विकिरण उत्पन्न किया जाता है लेजर के द्वारा। तो आज के हमारे तीस क्वेश्चन यहीं पर कंप्लीट होते हैं। आशा करता हूँ आपके लिए ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल जो है वो साबित करेंगे, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे आपके आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और अगर आपकी कोई क्वेरी होती है या कोई जॉब रिलेटेड इन्फॉर्मेशन वगैरह कुछ भी होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपको रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश की जाएगी। थैंक यू, जय हिंद।